Hello students, today let's start the third chapter of your supplementary reader. It so happened the selfish giant and written by Oscar Wilde. The selfish giant means स्वार्थी राक्षस। ये स्टोरी एक स्वार्थी राक्षस की है जिसने अपने बगीचे में बच्चों को खेलने से मना कर दिया था कि जो स्वार्थी राक्षस था उसका एक बगीचा था जिसमें हमेशा बच्चे खेला करते थे, लेकिन एक दिन उस राक्षस ने उन बच्चों को खेलने से मना कर दिया और जिस कारण बच्चों के पास खेलने का कोई अच्छा स्थान नहीं बचा था। इस कारण बच्चे बहुत दुखी हुए और फिर उस राक्षस से प्रकृति नाराज़ हो जाती है और उस राक्षस को सज़ा मिलती है। तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं और पता करते हैं कि राक्षस को प्रकृति ने किस प्रकार सज़ा दी। तो अपना फर्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। Every afternoon as they were coming from school the children used to go and play in the giant's garden. Every afternoon प्रत्येक दोपहर के बाद, एज जैसे ही, they were coming from school way school से आते थे, कौन? बच्चे। तो the children use to go जाया करते थे, एंड प्ले खेलते थे, इन the giants garden राक्षस के बगीचे में। मीन्स बच्चे जब भी स्कूल से आते थे दोपहर के बाद तो वे हमेशा राक्षस के बगीचे में जाया करते थे और वहाँ पर खेला करते थे। It was a large lovely garden, यह एक बड़ा और लवली प्यारा बगीचा था, विद सॉफ्ट ग्रीन ग्रास जिसमें कोमल हरी घास थी। Here and there over the grass stood beautiful flowers like stars. Here and there यहाँ वहाँ, ओवर the grass घास के ऊपर, स्टूड खड़े हुए थे या लगे हुए थे, ब्यूटीफुल फ्लावर्स सुंदर फूल, लाइक स्टार्स तारों की भांति। And there were twelve peach trees और वहाँ पर ट्वेल्व पीच ट्री मीन्स बारह आड़ू के वृक्ष भी थे। In the spring time broke out into delicate blossoms of pink and pearl. In the spring time जब स्प्रिंग टाइम होता था, बसंत का समय होता था, तो डेलिकेट कोमल ब्लूजम्स खिल जाते थे, पिंक एंड पर्ल मोती की समान सफ़ेद और गुलाबी रंग के फूल उस बगीचे में खिल जाया करते थे। And in the autumn bore rich fruit और एटम मीन्स पतझड़ के मौसम में वो भारी फलों से भर जाता था। The bird sat on the trees and sang so sweetly that the children used to stop their games in order to listen to them. The bird sat पक्षी बैठते थे, ऑन the trees पेड़ों पर, एंड सैंग गाते थे, सो स्वीटली इतनी मधुरता से, दैट की the children use to stop कि बच्चे रुक जाया करते थे, दियर गेम्स अपना खेल खेलते हुए, अर्थात अपना खेल, अपना गेम खेलना बंद कर देते थे। In order to listen to them, उन पक्षियों का गाना या संगीत सुनने के लिए वो खेलना बंद कर देते थे। वे पक्षी इतना मधुर गाते थे। How happy we are here, हम यहाँ पर कितने खुश हैं, कैसे खुश हैं या कितने खुश हैं। They cried to each other, वे हमेशा एक दूसरे से चिल्लाते हुए ये कहते थे कि हम यहाँ कितने खुश हैं। One day the giant came back, एक दिन वो जायंट मीन्स राक्षस वापस आ गया। He had been to visit his friend, जो अपने फ्रेंड से मिलने गया हुआ था, द कॉर्निश ओगर, कॉर्निश ओगर से मिलने गया था। And had stayed with him for seven years, और उसके साथ वह सात वर्ष तक रुका। व्हेन ही अराइव्ड, जब वह पहुँचा, he saw the children playing in the garden, तो उसने बच्चों को बगीचे में खेलता हुआ देखा। What are you doing here, तुम यहाँ क्या कर रहे हो। He cried in a very gruff voice, gruff voice rudely voice या रफ वॉइस, बहुत ही भद्दे स्वर में या कठोर स्वर में वह चिल्लाया कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। And the children ran away, और बच्चे वहाँ से भाग गए, वो राक्षस से डर गए और भाग गए। My own garden is my own garden said the giant, उस राक्षस ने कहा कि यह ऑन गार्डन, यह मेरा बगीचा है, ओनली मेरा, केवल मेरा बगीचा है। एनी वन कैन अंडरस्टैंड, कोई भी व्यक्ति अंडरस्टैंड समझ सकता है, दैट कि and I will allow nobody to play in it but myself, कि मैं अपने आप के अलावा किसी भी व्यक्ति को यहाँ खेलने की अनुमति नहीं दूँगा। So he built a high wall all around it, इसलिए उसने एक ऊँची वॉल, एक ऊँची दीवार उस बगीचे के चारों ओर लगा दी। And put up a notice board, और एक नोटिस बोर्ड, सूचना बोर्ड भी लगा दिया। और क्या लिखा, trespassers will be prosecuted, means trespassers कि पर्सन जो बिना अनुमति के किसी की प्रॉपर्टी या किसी की जगह में प्रवेश करेगा उसको प्रोसिक्यूटेड मीन्स पनिश्ड, उसको सजा दी जाएगी। अर्थात इस बगीचे में जो भी मेरी बिना अनुमति के आएगा उसको सजा मिलेगी, ये बोर्ड उसने लगा दिया। He was a very selfish giant, वह बहुत ही स्वार्थी राक्षस था। The poor children had now nowhere to play, अब बेचारे बच्चों के पास कोई भी जगह खेलने के लिए नहीं थी।
They tried to play on the road, उन्होंने सड़क पर खेलने का प्रयास किया। But the road was very dusty and full of hard stones, लेकिन रोड जो थी वो वेरी डस्टी, बहुत धूल से भरी थी, and full of hard stone, और भारी कठोर पत्थरों से। And they did not like it, और वह उसे पसंद नहीं करते थे, अर्थात रोड पे खेलना वो पसंद नहीं करते थे क्योंकि रोड बहुत ही गंदी थी और उस रोड पर जो है पत्थर पड़े हुए थे। They used to wander, wander round the high walls when their lessons were over. They used to be wander घूमा करते थे, राउंड द हाई वॉल, वो ऊंची दीवार जो राक्षस ने बगीचे के चारों ओर बना दी थी, वे उस दीवार के चारों ओर घूमा करते थे। When their lessons were over, और जब उनके लेसन्स, उनकी पढ़ाई समाप्त हो जाती थी, पूरी हो जाती थी, and talk about the beautiful garden inside, और हमेशा वो बगीचे के बारे में, अंदर के बगीचे के बारे में बातें किया करते थे। How happy we were there, हम वहाँ पर कितने खुश थे। They said to each other, वे एक दूसरे से कहते थे कि उस बगीचे में हम कितने खुश थे। Then the spring came, फिर बसंत आया। And all over the country there were little blossoms and little birds, फिर सारे कंट्री, सारे नगर में या देश में देयर वर लिटिल ब्लूजम्स, छोटे छोटे फूल खिल गए, एंड लिटिल बर्ड्स, और छोटे छोटे पक्षी गाने लगे। Only in the garden of the selfish giant, केवल उस राक्षस के, स्वार्थी राक्षस के बगीचे में। इट वॉज स्टिल विंटर, अभी भी सर्दी थी, उसमें बसंत नहीं आया था। The birds did not care to sing in it, कोई भी पक्षी उसमें गाना नहीं चाहता था। एज क्योंकि देयर वर नो चिल्ड्रन, क्योंकि उस बगीचे में बच्चे नहीं खेलते थे। And the trees forgot to blossom, और ट्रीज पेड़ भी फॉरगॉट भूल गए ब्लूजम खिलना, अर्थात पेड़ों पे फूल खिलने बंद हो गए। Once a beautiful flower put its head out from the grass, once एक बार अ ब्यूटीफुल फ्लावर एक सुंदर फूल, पुट इट्स हेड आउट उसने अपना सिर निकाला, फ्रॉम द ग्रास घास से बाहर उसने अपना सर निकाला। But when it saw the notice board, लेकिन जब उसने वो नोटिस बोर्ड पढ़ा कि राक्षस की बिना अनुमति के कोई भी इसमें प्रवेश नहीं करेगा, तो it was so sorry for the children, तो बच्चे के लिए उस फूल को बहुत ज़्यादा दुख हुआ। That it slipped back into the ground again, और वापस वो स्लिप्ड कर गया, अर्थात वापस वो ज़मीन के अंदर चला गया। And went off so to sleep और सो गया। The only people who were pleased were the snow and the frost. केवल जो लोग खुश थे उस बगीचे से वो थे, या उस राक्षस से जो खुश थे वो थे स्नो एंड फ्रोस्ट, कि स्नो बर्फ एंड फ्रोस्ट पाला, पाला और बर्फ, केवल वो ही दो लोग खुश थे जो उस बगीचे में रहते थे। Spring has forgotten, Spring has forgotten this garden, और बसंत भी इस गार्डन को फॉरगॉटन यानी भूल चुका था, भूल चुका है। दे क्राइड, वे चिल्लाए। So we will live here all the year around, मतलब स्नो और फ्रोस्ट, पाला और बर्फ चिल्लाए कि इसलिए अब पूरे वर्ष हम ही इस बगीचे में रहने वाले हैं। The snow covered up the grass, बर्फ ने ग्रास घास को कवर्ड अप ढक दिया। With her great white cloak, अपने बड़े सफ़ेद क्लोक लबादे से। And the frost painted all the tree silver, और फ्रोस्ट पाले ने पेंटेड पेंट कर दिया, रंग कर दिया ट्री सिल्वर चांदी का रंग, अर्थात पाले ने पेड़ों को सफ़ेद कर दिया। Then they invited the north wind to stay with them, फिर पाले ने और बर्फ ने नॉर्थ विंड, नॉर्थ विंड होती है चिली विंड यानी ठंडी हवाओं को अपने पास रुकने के लिए आमंत्रित किया। एंड ही केम, और वह आ गया। पवन, ठंडे पवन, नॉर्थ उत्तरी पवन को उन्होंने आमंत्रित किया और वह आ गया। He was wrapped in furs, he wrapped वह लिपटा हुआ था, इन फर्स मोटे बालों में। And he roared all day, वह सारा दिन शोर क्या करता था, अबाउट द गार्डन बगीचे में। And blew the chimney pots down, blew गिरा दिया करता था, चिमनी पोट, चिमनी का जो पोट्स था वो गिरा दिया करता था। This is a delightful spot, यह बहुत ही प्रसन्नचित स्थान है। He said, उसने कहा, किसने? पवन देव, पवन ने। We must ask hail on a visit, हमें हेल मीन्स ओले को मिलने के लिए बुलाना चाहिए। सो द हेल केम, इसलिए ओला भी आ गया। Every day for three hours he rattled on the roof of the castle till he broke most of the slates. Every day प्रत्येक दिन, फॉर थ्री आवर्स तीन घंटे तक ही वह रैटल्स ऑन द रूफ छत पर पड़ा करता था, of the castle, castle means किले की, अर्थात ओला प्रत्येक दिन तीन घंटे तक लगातार बरसता था और किले की छत पर पड़ता था। टिल जब तक कि he broke most of the slates, जब तक भी अधिकांश स्लेटें न तोड़ देता तब तक पड़ता रहता। And then Then फिर he ran round and round, वह गोल गोल घूमता था the garden as fast as he could go, जितनी भी तेजी के साथ वह बगीचे में चारों ओर घूम सकता था वह उतनी तेज घूमता था। और he was dressed in grey, वह कपड़े पहने रहता था ग्रे कलर के, सलेटी रंग के। And his breath was like ice, और उसकी जो साँसें थीं वो आइस, बर्फ की भांति थी। I can not understand why the spring is so late in coming, said the selfish giant. Selfish giant बोला कि I can not understand, मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि why the spring is so late in coming, कि स्प्रिंग ने, बसंत ने मेरे बगीचे में आने में इतना समय क्यों लगा दिया, ये बात मुझे नहीं समझ आ रही है। As he sat at the window and looked out at his cold white garden. As he sat, वह बैठा हुआ था, एट द विंडो, खिड़की पर, एंड लुक्ड आउट, बाहर देख रहा था, at his cold white garden, अपने ठंडे सफ़ेद बगीचे में जिसमें बर्फ और पाला जमा हुआ था। I hope there will be a change in the weather, कि मैं आशा करता हूँ कि मौसम में बदलाव होगा या होना चाहिए। But the spring never came, लेकिन बसंत कभी नहीं आया। नॉर द समर, और ना ही गर्मी का मौसम, ग्रीष्म ऋतु आई। The autumn gave golden fruit to every garden, autumn ने, एटम यानी पतझड़ के मौसम में सभी के बगीचों में सुनहरे फ्रूट्स आए, फल आए। But to the giant garden she gave none, लेकिन उसने उस राक्षस के बगीचे में कुछ नहीं दिया। He is to selfish, वो इतना स्वार्थी था। शी सेड, उसने कहा, अर्थात पतझड़ की ऋतु ने कहा कि वह बहुत ज़्यादा स्वार्थी है, इसलिए उसके बगीचे में कोई फल नहीं आया। So it was always winter there, इसलिए वहाँ हमेशा ठंड ही रही। And the north wind and the hail, केवल north wind means chilly wind, ठंडी हवा, हेल ओले, एंड द फ्रोस्ट पाला, एंड द स्नो बर्फ, डांस्ड नाचते थे अबाउट थ्रू द ट्रीज, पेड़ों के चारों ओर। ये सारी चीज़ें जो हैं बगीचे में रही जायंट के, राक्षस के, बाकी कोई फूल नहीं खिला, ना उसके ऊपर कोई उसके बगीचे में फल आए। One morning the giant was laying awake in bed when he heard some lovely music. One morning, एक सुबह, the giant was laying awake in bed, अपने बिस्तर पर जागा हुआ लेटा पड़ा था।
When he heard, जब उसने सुना, सम लवली म्यूजिक, कुछ मधुर संगीत। It sounded so sweet to his ears that he thought it must be the king's musicians passing by. It sounded so sweet, उसकी साउंड, उसकी ध्वनि इतनी मधुर थी जो उसके कानों में पड़ी, दैट ही थॉट, उसने सोचा, it must be the king's musicians, कि ये कोई ना कोई राजा का गायक होगा जो वहाँ से पासिंग बाई गुजर रहा है। It was really only a little linnet singing outside his window. और इट वॉज रियली, लेकिन वास्तव में वह केवल एक लिनेट पक्षी था। लिनेट पक्षी जो बहुत मधुर गाता है। आउटसाइड हिज विंडो, उसकी खिड़की के बाहर एक लिनेट पक्षी था जो गाना गा रही थी। But it was so long since he had heard a bird singing in his garden, कि इतने लंबे समय से उसने अपने बगीचे में कोई अब आकर के गाना सुना था। That it seems to him to be the most beautiful music in the world. इसे उस राक्षस को ऐसा प्रतीत हुआ जैसे वह म्यूजिक संसार का सबसे सुंदर संगीत था। देन द हेल स्टॉप्ड, और हेल यानी ओला पड़ना बंद हो गया। उसने डांसिंग, नाचना बंद कर दिया। ओवर हिज हेड, उसके सर पर। And the north wind ceased roaring, और नॉर्थ विंड, उत्तरी हवा ने भी शोर मचाना बंद कर दिया। And a delicious perfume came to him through the open casement. Delicious perfume, एक स्वादिष्ट परफ्यूम, एक सुगंध, केम आई टू हिम, उसके ऊपर, थ्रू द ओपन केसमेंट, जो उसकी खुली हुई केसमेंट मीन्स विंडो थी, उस खिड़की से उसके ऊपर मधुर फूलों की खुशबू आई, सुगंध आई। I believe the spring has come at last, अब मुझे विश्वास है कि अब आखिरकार बसंत आ ही गया है। सेड द जायंट, राक्षस ने कहा। And he jumped out of bed and looked out, वह अपने बिस्तर से कूदा या उठा और उसने बाहर देखा। He saw a most wonderful sight, उसने एक आश्चर्यजनक दृश्य देखा। Through a little hole in the wall the children had crept in. Through a little hole, एक छोटा सा होल बना दिया था, इन द वॉल, दीवार में, the children had crept in, जिसमें से बच्चे रेंग कर अंदर आ गए राक्षस के बगीचे में। And they were sitting in the branches of the trees, और वे पेड़ों की शाखाओं पर बैठे हुए थे। In every trees that he could see there was a little child, प्रत्येक पेड़ पर उसने देखा कि बच्चे बैठे हुए थे। And the trees were so glad, और पेड़ इतने ग्लेड, इतने खुश थे, to have the children back again, बच्चों को वापस पाकर।
And they had covered themselves with blossom, और उन्होंने खुद को कवर्ड कर लिया, ढक लिया, किससे? ब्लूजम्स, फूलों से, अर्थात सारे पेड़ों पर फूल खिल गए थे। And were waving their arms gently, और वेविंग हिला रहे थे, दियर आर्म्स अपने हाथों को, जेंटली धीरे धीरे, अर्थात अपनी शाखाओं को हिला रहे थे। अबव द चिल्ड्रंस हेड, बच्चों के सिर के ऊपर। The birds were flying about and twittering with delight, जो बर्ड्स थी, पक्षी थे, वर फ्लाइंग उड़ रहे थे, अबाउट यहाँ वहाँ, एंड द ट्विटरिंग चहचहा रहे थे, विद डिलाइट प्रसन्नता से। And the flowers were looking up, फूल ऊपर देख रहे थे, थ्रू द ग्रीन ग्रास, हरी घास के ऊपर फूल दिखाई देने लगे थे, एंड लाफिंग और हंस रहे थे। It was a lovely scene, यह एक प्यारा दृश्य था। Only in one corner it was still winter, केवल बगीचे के एक कोने में अभी भी ठंड थी। It was the furthest corner of the garden, furthest means सबसे आगे का कोना था, ऑफ द गार्डन बगीचे का। And it in it was standing a little boy, और उसमें एक छोटा लड़का खड़ा हुआ था। He was so small that he could not reach up the branches of the tree. He was so small, वह इतना छोटा था, दैट कि he could not reach up, वह ऊपर नहीं पहुंच सकता था, टू द ब्रांचेस शाखाओं पर, ऑफ द ट्री पेड़ की। And he was wandering all round it, और वह वांडरिंग कर रहा था, घूम रहा था उन पेड़ों के चारों ओर। क्राइंग बिटरली, तेजी से रो रहा था। The poor tree was still covered with frost and snow, और जिस पेड़ के वह बच्चा चारों ओर घूम रहा था वह पेड़ अभी भी फ्रॉस्ट यानी पाले से कवर्ड था, ढका हुआ था, एंड स्नो बर्फ से। And the north wind was blowing and roaring about it, और जो उत्तरी हवा थी यानी ठंडी हवा थी वो अब भी उस पेड़ के चारों ओर चल रही थी और शोर मचा रही थी। Climb up little boy said the tree, पेड़ ने कहा क्लाइंब अप ऊपर चढ़ो छोटे बच्चे। And it bent its branches down as low as it could, but the boy was too tiny. And it bent means पेड़ ने बेंट झुका दी, इट्स ब्रांचेज अपनी शाखाओं को, डाउन नीचे, एज लो एज इतने नीचे, इट कुड जितना भी वो नीचे झुक सकता था उतनी नीचे उसने अपनी शाखाओं को झुका लिया। But the boy was too tiny, लेकिन बच्चा बहुत ही छोटा था। And the giant's heart melted as he looked out, और जायंट का जो हार्ट था, हृदय था, वो मेल्टेड हो गया था, अब पिघल गया था। एज जैसे ही ही लुक्ड आउट उसने बाहर देखा कि how selfish I have been, कि मैं कितना स्वार्थी हो गया हूँ। He said उसने कहा, now I know why the spring would not come here, नाउ अब I know मैं जान गया हूँ कि मेरे बगीचे में या यहाँ अभी तक स्प्रिंग या बसंत क्यों नहीं आया आया था। I will put that poor little boy on the top of the tree. I will put मैं बैठाऊँगा दैट पुअर लिटिल बॉय उस छोटे से बेचारे लड़के को ऑन द टॉप चोटी पर ऑफ द ट्री पेड़ की या पेड़ पर मैं उसको बैठाऊँगा। And then I will knock down the wall और फिर मैं उस दीवार को नॉक डाउन गिरा दूँगा, तोड़कर गिरा दूँगा। And my garden shall be the children's playground for ever and ever और मेरा बगीचा बच्चों का प्लेग्राउंड खेलने का मैदान बन जाएगा फॉर एवर एंड एवर हमेशा हमेशा के लिए। He was really very sorry for what he had done उसे वास्तव में बहुत दुख हुआ जो उसने किया था, अर्थात अपने करने पर उसे बहुत पछतावा हुआ। So he crept downstairs and opened the front door quite softly. So इसलिए क्रेप्ट डाउन स्टेयर्स वह सीढ़ियाँ उतर करके नीचे गया। And open the front door quite softly और उसने आराम से अपने सामने का दरवाज़ा खोला। And went out into the garden और बगीचे में बाहर चला गया। But when the children saw him लेकिन जैसे ही बच्चों ने उसको देखा दे वर सो फ्राइटेंड वे इतने फ्राइटेंड इतने डर गए थे दैट कि दे ऑल रन अवे वे सभी भाग गए। And the garden became winter again और बगीचे में दोबारा से ठंड आ गई। Only the little boy did not run केवल वह छोटा लड़का नहीं भागा था। For his eyes were so full of tears क्योंकि उसकी आँखें आंसुओं से भरी हुई थी that he did not see the giant giant coming इसलिए उसने उस राक्षस को आते हुए नहीं देखा और वह नहीं भागा। And the giant stole up behind him stole up चोरी चोरी से उसके पीछे गया and took him gently in his hands और उसको आराम से अपने हाथों में उठा लिया। And put him up into the tree और उसको पेड़ पर बैठा दिया। And the tree broke at once into blossom और वह वृक्ष जो है एकदम ब्लूजम हो गया, उस पर फूल खिल गए। And the birds came and sang sang on it और पक्षी आ गए उस पेड़ पर और गाना गाने लगे, जिस पेड़ पर राक्षस ने उस बच्चे को बैठाया था। And the little boy stretched out his two arms and flung them around the giant's neck उस बच्चे ने स्ट्रेच आउट फैलाए हिज टू आर्म्स अपने दोनों हाथों को फैलाया and flung them round the giant's neck और कूदकर उस राक्षस की गर्दन पर बैठ गया।
एंड किस्ड हिम, और उसको किस किया, प्यार किया। And the other children when they saw that the giant was not wicked any longer, और जब बच्चों ने ये देखा कि अब जायंट, अब राक्षस दुष्ट नहीं रहा या कठोर नहीं रहा, केम रनिंग, वे दौड़कर आए, बैक वापस, and with them came the spring, और जैसे ही बच्चे दौड़कर बगीचे में वापस आए उनके साथ बसंत ऋतु भी वापस आ गई। मीन्स सारा बगीचा जो है फूलों से खिल उठा, पक्षी गाना गाने लगे। It is your garden now, अब यह तुम्हारा बगीचा है। लिटिल चिल्ड्रन, छोटे बच्चों, सेड द जायंट, राक्षस ने कहा। And he took a great axe, और उसने एक बड़ी कुल्हाड़ी ली, and knock down the wall, और उस दीवार को तोड़कर गिरा दिया। And when the people were going to market at 12 o'clock, they found the giant playing with the children in the most beautiful garden they had ever seen. And when, और जब the people were going to the market, जब व्यक्ति या लोग बाजार जा रहे थे 12 बजे के करीब, तो उन्होंने देखा कि राक्षस उस सुंदर, सबसे सुंदर बगीचे में बच्चों के साथ खेल रहा था जो हमेशा वे देखा करते थे। जिस बगीचे को उन्होंने हमेशा जितना सुंदर देखा था वह बगीचा अब उतना ही सुंदर हो गया था और राक्षस जो है बच्चों के साथ खेल रहा था। All day long they played, सारा दिन वे खेला करते थे। And in the evening they came to the giant to bid him good bye, और शाम के समय वो राक्षस के पास आते थे to bid him good boy, good bye, उसको गुड बाय कहने के लिए। But where is your little companions, he said, उसने पूछा, मीन्स राक्षस ने पूछा कि वो तुम्हारा छोटा कंपेनियन साथी कहाँ है। The boy I put into the tree, वह लड़का जिसको मैंने पेड़ पर बैठाया था। The giant loved him the best, क्योंकि राक्षस उसे सबसे ज़्यादा प्यार करता था। बिकॉज, क्योंकि ही हैड किस्ड हिम, क्योंकि उसने उसको किस किया था, प्यार किया था। You we don't know, हम नहीं जानते हैं। आंसर्ड द चिल्ड्रन, बच्चों ने जवाब दिया। ही हैज़ गोन अवे, वह दूर चला गया है। यू मस्ट टेल हिम, तुम्हें अवश्य उसे बताना। To be sure and come tomorrow, कि वह अवश्य रूप से कल जरूर आ जाए, उस बच्चे से कह देना। सेड द जायंट, राक्षस ने उन बच्चों से कहा कि उस बच्चे से कहना कि वह कल अवश्य आए। बट द चिल्ड्रन सेड, लेकिन बच्चों ने कहा, that they did not know where he lived, कि हम नहीं जानते हैं कि वह कहाँ रहता है। And had never seen him before, और उन्होंने कभी भी उसको पहले नहीं देखा था। Had never seen. And the giant felt very sad, और उस राक्षस को बहुत दुख हुआ।
एवरी आफ्टरनून प्रत्येक दिन दोपहर के बाद व्हेन स्कूल वाज ओवर जब स्कूल की छुट्टी हो जाती थी द चिल्ड्रन केम बच्चे आते थे एंड प्लेड विद जायंट और राक्षस के साथ खेलते थे। But the little boy whom the giant loved was never seen again लेकिन वह छोटा लड़का जिसे वह राक्षस प्यार करता था, उसे फिर उन्होंने कभी नहीं देखा। The giant was very kind to all the children वह राक्षस अब सभी बच्चों के लिए बहुत ही दयालु बन गया था। येट फिर भी he longed for his little friend उसे लॉन्ग्ड इच्छा थी कि वह अपने उस छोटे से फ्रेंड से मिले। एंड ऑफन स्पोक हिम और ऑफन बहुधा या प्राय वह उसकी बातें करता था या उसके लिए पूछता था How I would like to see him कि मैं उसे देखना कितना पसंद करूँगा या उसे देखने की मेरी कितना इच्छा है। ही यूज टू से वह हमेशा ऐसे कहा करता था। ईयर्स वेंट बाय साल बीतते गए and the giant grew very old and feeble और वह राक्षस बहुत ही ग्रू ओल्ड बहुत बूढ़ा हो गया एंड फीबल कमज़ोर हो गया। He could not play about any more अब वह नहीं खेल सकता था। सो इसलिए he sat in his huge arm chair वह इसलिए अपनी आर्म चेयर पर बैठ जाता था and watched the children at their games and admired his garden और वह बच्चों के गेम्स देखा करता था एंड एडमायर्ड हिज गार्डन और अपने बगीचे की प्रशंसा करता था। I have many beautiful flowers कि मेरे पास बहुत सुंदर फूल हैं। He said उसने कहा But the children are the most beautiful flowers of all लेकिन इन फूलों में सबसे सुंदर फूल जो हैं वो ये बच्चे हैं। बच्चे सबसे सुंदर फूल होते हैं। One winter morning he looked out of his window as he was dressing. One winter morning एक दिन सर्दी की सुबह ही लुक्ड आउट उसने बाहर देखा ऑफ ऑफ हिज विंडो अपनी खिड़की के एज ही वॉज ड्रेसिंग जब वह तैयार हो रहा था। He did not hate the winter now अब वह सर्दी से नफरत नहीं करता था। फॉर क्योंकि ही न्यू वह जानता था दैट कि it was merely the spring asleep कि अब केवल स्प्रिंग यानी बसंत सो गया है, इसीलिए सर्दियाँ आई हैं। And that the flowers were resting और जो फ्लावर्स हैं, फूल हैं, वो रेस्टिंग अब आराम कर रहे हैं। Suddenly he rubbed his eyes in wonder and looked and looked. Suddenly अचानक ही रब्ड उसने मली हिज आईज अपनी आँखें एंड लुक्ड एंड लुक्ड और वह देखता ही रहा। It certainly was a marvellous sight कि यह निश्चित रूप से कोई आश्चर्यजनक दृश्य था।
In the furthest corner of the garden was a tree quite covered with lovely white blossom. कि उसके बगीचे के जो सबसे फर्देस्ट कॉर्नर था, सबसे आगे वाला जो कोना था, उसमें एक पेड़ था जो क्वाइट कवर्ड बिल्कुल ढका हुआ था विद लवली वाइट ब्लूजम सफ़ेद फूलों से ढका हुआ था। अर्थात सर्दी का मौसम था, सब जगह सर्दियां थी, लेकिन उसके बगीचे में जो सबसे आगे कोने पर एक वृक्ष था वो फूलों से ढका हुआ था। इट्स ब्रांचेज वर गोल्डन, उसकी सारी शाखाएं गोल्डन थी, सुनहरी थी, वर गोल्डन सुनहरी हो गई थी। And silver fruit hang down from them, और उससे सिल्वर फ्रूट चांदी के फल लग रहे थे। And underneath it stood the little boy he had loved, और उसके अंडरनीथ यानी उसके नीचे, उस वृक्ष के नीचे वह छोटा लड़का खड़ा हुआ था जिसे वह प्यार करता था। Downstairs ran the giant in great joy. Downstairs सीढ़ी के नीचे वह जायंट राक्षस भाग कर आया, खुशी के साथ दौड़ कर आया। And out into the garden, और अपने बगीचे में पहुंचा। He hastened across the grass, उसने हेस्टेंड शीघ्रता से घास को पार किया। And came near the child, और उस बच्चे के पास आया। And when he came quite close his face grew red with anger, और जैसे ही वह उस बच्चे के एकदम क्वाइट क्लोज बहुत ही निकट आया तो उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। किसका? राक्षस का। क्यों? एंड ही सेड, और उसने कहा, who had dare to wound thee, who hath, hath ये पोइटिक लैंग्वेज है, इसका मीन्स है हैज, कि who has dare to wound thee, thee means you, कि तुम्हें वाउंड यानी घायल करने की हिम्मत किसने की है। For on the palms of the child's hands were the prints of two nails, क्योंकि बच्चे की पाम्स मीन्स हथेली पर, ऑफ the child बच्चे के हैंड की हथेली पर, were the prints of two nails, दो कीलें गड़ी थी, दो कील के निशान थे, घाव थे। And the prints of two nails were on the little feet, और दो कीलें उसके छोटे छोटे पाँव में गड़ी हुई थी, उससे घायल था। Who had dare to wound thee, कि तुम्हें घायल करने की हिम्मत किसने की है। क्राइड द जायंट, वह राक्षस चिल्लाया। टेल मी, मुझे बताओ, दैट कि I may take my big sword, कि मैं अपनी बड़ी तलवार लूं, and the slay him, slay kill, उसको मार दूंगा, उसकी हत्या कर दूंगा जिसने भी तुम्हें घायल करने का प्रयास किया है। ने मीन्स नो, नहीं, आंसर द चाइल्ड, उस बच्चे ने कहा, जवाब दिया। What these are the wounds of love, ये बाउंड्स, ये घाव तो प्यार के घाव हैं।
Who art thou, who art, art means are, thou का means you, means who are you, तुम कौन हो। सेड द जायंट, उस राक्षस ने कहा। And a strange awe fell on him, और उस पर एक अजीब सा असर हो गया। And he knelt before the little child, और वह नेल्ट यानी घुटने झुकाकर उस बच्चे के सामने बैठ गया। And the child smiled on the giant, और वह बच्चा उस राक्षस पर मुस्कुराया। एंड सेड टू हिम, और उससे कहा, you let me play once in your garden, कि तुमने एक बार मुझे अपने बगीचे में खेलने दिया था। Today you shall come with me, आज तुम मेरे साथ आओगे। टू माई गार्डन, मेरे बगीचे में, विच इज पैराडाइज, जो पैराडाइज अर्थात स्वर्ग है। कि तुमने एक दिन अपने बगीचे में मुझे खेलने दिया था और आज तुम मेरे साथ मेरे बगीचे में जाओगे। And when the children ran in that afternoon, और जब बच्चे उस दोपहर के बाद वहाँ पर खेलने के लिए गए तो they found the giant laying dead under the tree, तो बच्चों ने पाया कि वह राक्षस उस पेड़ के नीचे मरा हुआ पड़ा था। All covered with white blossoms, और सब कवर ढका हुआ था, विद वाइट ब्लूजम्स यानी सफ़ेद फूलों से ढका पड़ा था। तो बच्चों देखा कि राक्षस ने जब बच्चों के साथ शुरू में र्यूड बिहेव किया, गलत व्यवहार किया, तो प्रकृति उससे नाराज़ हो गई, अर्थात चारों तरफ बसंत आए, सारी ऋतुएँ बदलती रहीं, लेकिन राक्षस के बगीचे में कोई ऋतु नहीं बदली, वहाँ पर हमेशा ठंड ही रही। और जैसे ही उसने बच्चों को अलाउ कर दिया तो सारे ही बगीचा उसका पहले की तरह सुंदर हो गया और उससे प्रकृति अर्थात भगवान भी प्रसन्न हुए। और उसका अंत कितना अच्छा हुआ कि भगवान उसको खुद, यानी वो बच्चा एक भगवान का रूप था, गॉड का रूप था, जो उसे खुद अपने बगीचे, जिसको पैराडाइज अर्थात स्वर्ग का बगीचा, स्वर्ग कहा जाता है, वहाँ पर ले गए। Okay student, thank you, take care.